हम तो ये घर नहीं छोड़ेंगे, चाहे हमें हमारे ऊपर बुलडोजर चला दे, हम नहीं छोड़ेंगे ये घर।
जाएँगे नहीं, यहाँ से हिलेंगे नहीं, तो गार्ड के यहाँ बैठे रहेंगे, लेकिन बुलडोजर हमारे ऊपर से चले, लेकिन हम यहाँ से जाएँगे नहीं।
मैं इसको सीधा सीधा कहता हूँ, ये एक मर्डर करने की साजिश है जहाँ लोग खुद ही आत्महत्याएँ कर करके मर जाएँ।
कहते ना मेरा छप्पन इंच का सीना है, शर्म करो, छप्पन इंच का सीना है, इतनी सारी औरतें कहाँ जाएँगी?
छोटे छोटे बच्चे को झाड़ू पोछा कर कर के हम तिनके तिनके जोड़ के झुग्गी बनाई हूँ। और कहता है कि झुग्गी तोड़ देंगे।
मोदी जी ने ये गलत बोल दिया, उनके मुँह से एक गलत बयान निकल गया था कि मैं गरीबी मिटाऊँगा। अरे उनको बोलना चाहिए मैं गरीब को ही मिटाऊँगा, और वो ये काम कर रहे हैं कि मैं गरीब को ही मिटाऊँगा।
दिल्ली के सात शहर हैं जिसमें से चौथा शहर तुगलकाबाद है जहां हम आज मौजूद हैं। 1320 में घियासुद्दीन तुगलक ने शहर की स्थापना की थी। मान्यता यह है कि जब ये किला और जब ये शहर बन रहा था तो इसके निर्माण में जो मजदूर लगे थे वो दिन में यहाँ का निर्माण करते थे और रात के समय निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह पर बावली बनाने का काम करते थे। घियासुद्दीन को निज़ामुद्दीन पसंद नहीं थे, लिहाजा बंगाल से आते हुए उन्होंने एक बार ऐलान किया कि मैं निज़ामुद्दीन का कत्ल कर दूंगा। निज़ामुद्दीन को जब ये बात पता चली तब उन्होंने कहा था कि हुनूज़ दिल्ली दूरस्त, यानी दिल्ली अभी दूर है। हुआ यही, घियासुद्दीन के काफिले पर एक रात को हमला हो गया और उनके बेटे की और उनकी खुद की हत्या कर दी गई। तब से इस शहर को, इस किले को कर्ज्ड किला या अधूरा शहर कहा जाता है। आज 703 साल बाद आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इस शापित शहर और अधूरे किले को बचाने की मुहिम छेड़ी है और 11 जनवरी को एक नोटिस यहाँ पर रह रहे लोगों को दे दिया कि आप इस जगह को खाली कर दें, क्योंकि इस, क्योंकि ये जो जगह है वो एक ऐतिहासिक धरोहर है। यहाँ जो लोग चालीस हज़ार से ज़्यादा लोग यहाँ पे रह रहे हैं, वो उनका आधार कार्ड में यहाँ का पता है, राशन की दुकानों से वो राशन खरीदते हैं, बिजली के बिल जमा करते हैं, लेकिन उनसे ये कहा जा रहा है कि आप इस जगह को 15 दिन में खाली कर दीजिए। हमने यहाँ पर मौजूद लोगों से बात की जिन्होंने इस नोटिस के बारे में बताया। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि इस नोटिस को 3 महीने तक एक्सटेंड किया गया है, पर उसका भी कोई प्रूफ इन लोगों के पास नहीं है।
ग्यारह तारीख को नोटिस आया था जिसमें लिखा है कि पंद्रह दिन में हमें घर खाली करना है। अब आप बताओ, हम पंद्रह दिन में घर खाली करके जाएं तो जाएं कहाँ? और हमारे बच्चों के नाइन्थ के टेंथ के बोर्ड के पेपर हैं और जिसके बारहवीं में भी बच्चे पढ़ते हैं। जब बताओ जहाँ पे कह रहे हैं ये अथनो वो वैसी मतलब सरकारी ज़मीन है, जब सरकारी ज़मीन है तो यहाँ पे स्कूल, बॉयज़ स्कूल पाँचवीं तक है, गर्ल्स स्कूल पाँचवीं तक है, एक बारहवीं तक का स्कूल है, बहुत बड़ी डिस्पेंसरी बनी है यहाँ पे, सब कुछ बना हुआ है। तो फिर बताओ वो किसके लिए बनाया है? जानवरों के लिए तो नहीं बनाया होगा। सबको पता है यहाँ इतनी पब्लिक बसी है। अब ये लोग बोल रहे हैं कि हम यहाँ से घर खाली कर दें, तो अब बताओ कैसे घर खाली करके जाएं? और हमने बहुत बार मीडिया को भी बुलाने की बहुत कोशिश की है, इंडिया टीवी हो गया, ये बड़े बड़े चैनल हो गए, सब ने हमसे पैसे मांगे और बोले छोटी मोटी न्यूज़ के लिए हमारे पास टाइम नहीं है। बताओ ये छोटी न्यूज़ है? हाँ जी, दस हज़ार रुपया मांगा है।
हमारे पास डॉक्यूमेंट्स हैं कि हमने पैसे से लिया है, बट हमारे पास वोटर आईडी कार्ड, अगर ये कब्जा है तो वोटर आईडी कार्ड कैसे बना हमारा, पासपोर्ट हमारा कैसे बना, बिजली के मीटर कैसे लगे? और डीडीए के हमारे पास स्लिप है जो उन लोगों ने नौ सौ चवालीस रुपये के वो लिए, पीएम उदय का भी है हमारे पास, वो कैसे है? अगर ये इलीगल है तो आपने क्यों बनाए? ये स्कूल हैं यहाँ पे, सरकारी स्कूल हैं, सरकारी एमसीडी है, क्लिनिक मोहल्ला है, यहाँ पे वोटिंग के लिए आते हो आप, वोट मांगते हो, हमारे पास वोटर आईडी कार्ड है। अगर ये इलीगल है तो फिर वोटिंग की किस वजह से आप वोट क्यों मांगते हैं?
आज से पहले भी कभी ये बात हुई थी कि आपको खाली करना होगा?
ये नहीं सर, कभी नहीं हुई है
पहले नवंबर के नोटिस की भी बात लिखी है इन लोगों ने अपने नोटिस में।
सर। नवंबर में कोई नोटिस नहीं मिला हमें। ये अभी हमको इनने ग्यारह जनवरी को नोटिस दिया है, जो कि हमें बोल दिया कि पंद्रह दिन का टारगेट देकर।
इससे पहले आपको कभी नहीं पता था कि ऐसा
नहीं सर, इससे पहले कोई नोटिस नहीं दिया हमारे को।
नहीं, हम लोगों को नहीं पता था।
और ये सब झूठ है कि हमने कब्जा कर लिया। यहाँ पर जैसे ये अगर किले, मान लीजिए किले वाले बोलते हैं कि किले की ज़मीन है, ठीक है, तो किले में अफसर रहते होंगे, ऑफिसर रहते होंगे, कोई तो नज़र रखता होगा। एक एक घर तो बना नहीं है, हज़ारों घर बने हैं, दस हज़ार घर कम नहीं होते सर, बहुत होते हैं। इसे बसने में बहुत टाइम लगा है। अगर बसा है तो वो लोग कहाँ गए थे? और जब वो घर बन रहे थे, ज़मीनें कट रही थी, तो कहाँ थे? जब क्यों नहीं कंप्लेंट हुई? जब केस फाइल क्यों नहीं हुए? और जब जब ही हटा देते तो हम चले जाते। अब तो हमारे आशियाने बन गए हैं, अब हमारे बच्चे हैं, कहाँ जाए? ये देखिए, ये बिजली के बिल हैं, लोगों के आधार कार्ड, वोटर आईडी कार्ड, सब चीज़ है।
देखो मैं ना सब औरतों से एक ही बात बोलना चाहूंगी भाई,
मैं दिल्ली में पिछले अड़तीस साल से दिल्ली में हूँ, कमा के जो भी कुछ बच्चे पढ़ाई हूँ, थोड़े बहुत यहाँ जो भी करा यहीं पे करा। अभी मेरा उम्र पचास से ऊपर हो गई है, मेरे में हिम्मत नहीं आ गया यार काम करने की। जो भी है इसी से हम सरकार से इतना रिक्वेस्ट करते हैं, जो हम जहाँ भी है जैसे भी है, हमको ज़्यादा नहीं चाहिए, हमको थोड़ा चाहिए, लेकिन जो जहाँ है हम वहीं पे रहना चाहते हैं। हमको कोई कुछ ना करे। और हमने किसी का जगह कब्जा नहीं करा है, क्योंकि हमारे पास सारे प्रूफ है, क्योंकि हमने किसी का कब्जा नहीं करा, हमने बाकायदा पैसे से लिया हुआ है ज़मीन, पैसे से लिया हुआ है। ऐसे कि पुलिस वालों को पैसे दिया, हर गज पे हज़ार रुपये करके, किले वालों को दिया हुआ है।
जब हमने बसा तब उन लोगों ने क्यों नहीं बोला जी अनलीगल जगह है, तुम लोग यहाँ ज़मीन मत लो, तुम लोग यहाँ मत बैठो। तब उन लोग कहाँ थे? अगर वो बेचते नहीं तो हम कहाँ, हम आते हैं यहाँ पे, हम ज़बरदस्ती किसी से नहीं ले सकते।
अगर ये ऑथोराइज जगह है तो ये डीडीए बिजली के खंभे कैसे गड़े यहाँ पे?
ये डी ये बिजली का खंभा कैसे है? हमारे पास डीडीए का डीडीए का लोग आके वो करके गया हुआ है, सर्वे करके, उसके लिए भी हज़ार बारह सौ रुपये लेके गया है। देखे ये तुम्हारा डीडीए के अंदर हो गया, तुम्हारा कुछ नहीं होगा। तो ये ये सब चीज़ें क्यों करा उन्होंने? दूसरों के घर में काम करती हूँ, पढ़ी लिखी नहीं हूँ, करके जैसे भी मर्जी करके इतना सा करी हूँ। अभी ये भी चला जाएगा तो अभी तो हमको मरने के अलावा कोई उपाय नहीं है हमारे पास। अगर वो लोग हमको नहीं दे सकते हैं, कोई भी सरकार, चाहे मोदी सरकार हो कि केजरीवाल सरकार हो, नहीं दे सकते तो कम से कम जहर दे दे जो हम खा के मर जाए। जाएँगे नहीं, यहाँ से हिलेंगे नहीं, तो गार्ड के यहाँ बैठे रहेंगे, लेकिन बुलडोजर हमारे ऊपर से चले, लेकिन हम यहाँ से जाएँगे नहीं।
हम तो ये घर नहीं छोड़ेंगे, चाहे हमें हमारे ऊपर बुलडोजर चला दे, हम नहीं छोड़ेंगे ये घर। जैसे भी हो हम नहीं छोड़ेंगे, बाल बच्चे लेके हम यहीं पे मरेंगे। इतना ही निवेदन है, आप लोग हमें बचाइए बस।
कि जब पुलिस वाले आते थे कि हम के दो हज़ार रुपये गज के रेट के हमें चाहिए बनवाने के, कि जिसके पास चालीस गज ज़मीन है वो अस्सी हज़ार रुपये लेके जा रहा है। किले वाले आ रहे हैं पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपये ले रहे हैं। तो आज क्यों नहीं आ रहे? क्या उस दिन रमेश बिधूड़ी उस दिन नहीं था क्या? उस दिन भी था। आज सिर्फ यही है कि पब्लिक को बौखलाने वाली बात चली करी जा रही है, क्योंकि पब्लिक ने अपना खून पसीना एक एक रुपया आदमी भूखा रह रह के भी मतलब आज हम पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपये महीने किस्त दे रहे हैं। किस लिए दे रहे हैं हम? इसलिए दे रहे हैं कि हम कल को हमारे मतलब बाल बच्चे हैं जो अपने यहाँ थड़ बना के बैठ जाएंगे कम से कम, ये बात होगी ना। पर इस चीज़ को कोई सुनने को तैयार नहीं, क्योंकि नेता आपस में ही सारा वो घपलाबाजी कर रहे हैं।
मोदी जी कहते हैं बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ। मेरी चौदह साल की बेटी है, जब मेरा घर ही नहीं रहेगा मोदी जी तो कहाँ मेरी बेटी पढ़ेगी और कहाँ बचेगी? बेटी को लेके रोड पे जाऊँ, कोई छोड़ेगा? इतने दरिंदे घूमते हैं बाहर, इतनी लड़कियों का बलात्कार हो जाता है, उस पर आप कोई एक्शन नहीं लेते हो। जब हमारा घर टूट जाएगा तो हम कहाँ जाएंगे? आप पाकिस्तान का दिखाते हो ना, आपका न्यूज़ इतना दिखाता है कि पाकिस्तान में एक किलो आटे के लिए लोग इतना लड़ रहे हैं। आप कभी शर्म करो मीडिया वालों, आप इधर दिखाओ तुग़लक़ाबाद में, बदरपुर में लोगों को तुम घर से निकालने वाले हो, घरों में नोटिस भेज दिया, अपने देश का कुछ नहीं दिखाते हो, अपने देश के बाबाई में मरे जा रहे हो। कहते ना मेरा छप्पन इंच का सीना है, शर्म करो, छप्पन इंच का सीना है, इतनी सारी औरतें कहाँ जाएंगी?
और देखो हमारा बेटी बाईस साल का है, और मैं हम कहाँ जाऊँगी यार? छोटे छोटे बच्चे को झाड़ू पोछा कर कर के हम तिनके तिनके जोड़ के झुग्गी बनाई हूँ। और कहता है कि झुग्गी तोड़ देंगे, और झुग्गी तोड़ देगा। वो कहा है, मोदी ने कहा है मैं झुग्गी वाले के घर दूंगा, तो वो वादा कहाँ गया मोदी जी के?
मैं इसको सीधा सीधा कहता हूँ, ये एक मर्डर करने की साजिश है जहाँ लोग खुद ही आत्महत्याएं कर करके मर जाएं।
कहा जा रहा है कि ये इंक्रोचमेंट, इंक्रोचर है, इंक्रोचर है, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कसम खा ली? सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में कहीं लिखा है कि इनका रिहेबिलिटेशन मत करना? सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्या लिख दिया है कि तुम आते ही इनका गला पकड़ने के लिए तैयार हो गई है पुरातत्व विभाग? सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे बोला है कि जाके किसी के चाकू गोप दो। सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे बोला है कि जाके किसी को ऐसा थमा दो नोटिस कि वो हार्ट अटैक से मर जाए। तो ये जो, जो साजिश रची जा रही है, सीधी सीधी ये राजनीतिक ये रंग है और राजनीतिक एक पहलू है जो जनता के बीच में पासा फेंका गया है और राजनीतिक सत्ता के इस लड़ाई झगड़े के दौर में जनता इसका मोहरा बनेगी और पासे तो पासे तो चलेंगे शतरंज के उन खिलाड़ियों के बीच में, पर जो आम जनता, एक गरीब मजदूर तबका है, वो इसका शिकार हो जाएगा और वो ज़िंदगी में वापस उबर नहीं पाएगा, क्योंकि ये वो तमाम लोग हैं जो डिस्ट्रेस माइग्रेशन के शिकार हैं। ये तमाम लोग वो लोग हैं जिन लोगों के पास रोज़मर्रा की ज़िंदगी जीने के लिए एक दिहाड़ी करके ही अपनी जीविकोपार्जन करते हैं, परिवार चलाते हैं। अगर इन्होंने यहाँ पर किसी भी प्रकार का आशियाना अगर बनाया है और ये आशियाना के ऊपर कह रहे हैं कि हमने किसी से ख़रीदा है, कोई कह रहा है मैं आके यहाँ पर रहा हूँ, सरकार का सबसे बड़ा जो कदम होना चाहिए इन लोगों के लिए वो होना चाहिए केंद्र और राज्य की सरकार मिलके ये फैसला करे। राज्य केंद्र के ऊपर डाल रहा है और केंद्र राज्य के ऊपर धक्का धक्की, तो वही हो रहा है ना कि ये बीच के मोहरे हैं और एक तो उधर से धक्का दे रहा, दूसरा उधर से धक्का दे रहा, पर सुन कोई नहीं रहा है। अंत में यही होगा कि धक्के धक्के में प्राण ही गवा देंगे और दोनों राजनीतिक पार्टियां अपनी जगह पर रह जाएगी। कोर्ट को भी इसको पूर्ण संवेदनशीलता के साथ लेना था कि कहाँ पर इनका उचित पुनर्वास हो, फिर इनके विस्थापन की बात हो, पर वो नहीं होकर कोर्ट सीधा-सीधा जो है इनको बोल रहा है कि ये इंक्रोचर है, इनको यहाँ से रिमूव करो।
जो ये नोटिस की आप बात कर रहे हैं, ये पुरातत्व विभाग ने भेजा है, मतलब जो भारत सरकार का विभाग है, दिल्ली सरकार का नहीं है ये। लेकिन अभी जैसा भी आपने सुना कि हम इस नोटिस को मांग करने, वापस करने की मांग कर रहे हैं। पूरी आम आदमी पार्टी इन सब लोगों के साथ खड़ी हुई है और अभी हम एक बड़ा प्रदर्शन भी करने जा रहे हैं इनके हक में, इनके घरों को बचाने के लिए, क्योंकि घर बसाना बनाना इतना आसान नहीं होता जितने आसानी से इन लोगों ने नोटिस यहाँ आकर के दे दिए घर तोड़ने के, पूरी पुलिस फोर्स यहाँ लगा दी इनको तोड़ने के लिए, कहीं ना कहीं गलत है ये। सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, ठीक है, लेकिन इनको सुप्रीम कोर्ट का तो ये भी आदेश है कि किसी का घर भी तोड़ने से पहले आप तोड़ रहे हो तो चलो तोड़ो, लेकिन तोड़ने से पहले उसको कहीं बसाओ, ये कोर्ट का खुद का आदेश है, तो इनको पहले कैसे तोड़ सकते हो आप? कल आ, कल दिल्ली सरकार ने इन सभी लोगों को बुलाया भी था, जो कमेटी इनकी बनी हुई है दस लोगों की, इन सबको बुलाया था कल दिल्ली विधानसभा में, वहाँ ये लोग गए थे, तो वहाँ इनसे तीन तीन एम एल एज इनसे मिले थे वहाँ पर, सहीराम पहलवान जी, आतिशी जी और सोमनाथ भारती जी। इनके साथ में इन सब लोगों की मीटिंग हुई और आगे की प्लानिंग हम लोगों ने तय करी है कि क्या करना है।
तो उसी पे काम करेंगे।
मोदी जी ने ये गलत बोल दिया, उनके मुँह से एक गलत बयान निकल गया था कि मैं गरीबी मिटाऊँगा। अरे उनको बोलना चाहिए मैं गरीब को ही मिटाऊँगा, और वो ये काम कर रहे हैं कि मैं गरीब को ही मिटाऊँगा।